Hello children, how are you? जैसा कि आपको पता है, हमारा लेसन नंबर नाइन ममता चल रहा है, जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। बच्चों, प्रीवियस वीडियो के ज़रिए आपने जाना कि जयशंकर प्रसाद जी ने जो ममता कहानी लिखी है, उसकी नायिका ममता है, जो रोहतास दुर्ग के मंत्री चूड़ामणि की इकलौती बेटी है, लेकिन दुर्भाग्यवश वो विधवा है। और कैसे कैसे पठान डोलियों में छिपकर आते हैं और दुर्ग पर, रोहतास दुर्ग पर अपना अधिकार कर लेते हैं। चूड़ामणि वहीं मारे जाते हैं। ममता अपने महल से निकलकर भागती है और एक जगह बिहार में जाकर छिप जाती है। अचानक कुछ समय बीतने के बाद जब वो वहाँ पर रहती है तो कोई उससे आश्रय मांगने आता है। ममता अतिथि धर्म समझ के उसे आश्रय देती है। ये सब बातें आपने जानी। और मंत्री चूड़ामणि ममता के लिए, ममता की दशा के लिए कैसे चिंतित रहते हैं, ये भी आपने जाना कि मम, ममता की दशा उनसे देखी नहीं जा रही थी। इसी चिंता के कारण उनके पैर सीधे नहीं पड़ते थे। अब आइए जानते हैं कहानी में आगे क्या होता है। एक पहर बीत जाने पर वे फिर ममता के पास आए। उस समय उनके पीछे दस सेवक चांदी के बड़े थालों में कुछ लिए खड़े थे। कितने ही मनुष्यों के पद शब्द सुन ममता ने घूम कर देखा। मंत्री ने सब थालों को रखने का संकेत दिया। अनुचर थाल रखकर चले गए। जब ममता की दशा देखी तो उनके पैर सीधे नहीं पड़ते थे मंत्री चूड़ामणि के। अब एक पहर बीत गया, तब वो ममता के पास फिर वापस आए और उनके पीछे दस सेवक चांदी के बड़े थालों में कुछ लिए खड़े थे, कुछ उपहार जैसा कुछ भी, अभी पता नहीं था क्या लेकर आए थे। और इतने सारे मनुष्यों के पद शब्द सुनकर, पैरों की आवाज़ सुनकर कि कोई आ रहा है, तो ममता ने घूम कर देखा तो उसके पिताजी मंत्री चूड़ामणि ने सब थालों को रखने का संकेत दिया, इशारा किया कि सब थालियां यहाँ पे रख दो। तो अनुचर जो थे, अनुचर क्या होता है, जिसके पीछे चलने वाला, मंत्री चूड़ामणि के पीछे जितने भी लोग थे वो थाल रख के चले गए। ममता ने पूछा, यह क्या है पिताजी? ममता ने पूछा, पिताजी ये सब क्या लेकर आए हैं आप?
तो मंत्री चूड़ामणि जवाब देते हैं, तेरे लिए है बेटी, उपहार है। कहकर चूड़ामणि ने आवरण उलट दिया। कहते, बेटी, ये सब उपहार तुम्हारे लिए है। और उसका आवरण में पर्दा, वो सारी थालियाँ जो है एक पर्दे से ढकी हुई थी, उसका आवरण हटा दिया। स्वर्ण का पीलापन उस सुनहरी संध्या में विकीर्ण होने लगा। स्वर्ण का सोने का पीलापन, सुनहरापन उस सुनहरी संध्या में विकीर्ण होने लगा, फैलने लगा। ममता चौंक उठी, इतना स्वर्ण? ममता चौंक गई, पिताजी इतना सोना यह कहाँ से आया? इतना सोना कहाँ से आया पिताजी? चुप रहो ममता, ये तुम्हारे लिए है। मंत्री चूड़ामणि कहते हैं, ममता इस तरह बात मत करो, चुप रहो, ये सब तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ मैं। तो क्या आपने शत्रु का उत्कोच स्वीकार कर लिया पिताजी? यह अनर्थ है, अर्थ नहीं। ममता इस पर जवाब देती है, पिताजी क्या शत्रु के सामने आप झुक गए, अपने आप को उनके हवाले कर दिया, उनका सब कुछ उत्कोच स्वीकार कर लिया? पिताजी यह अनर्थ है, अर्थ नहीं, आपने तो यह बहुत गलत किया है, इसमें अनर्थ है, इसका कोई मतलब नहीं है हमारे लिए, लौटा दीजिए पिताजी, और ये सब उनको लौटा दीजिए, हम लोग ब्राह्मण हैं, इतना सोना लेकर क्या करेंगे? हमें हमें ब्राह्मणों को क्या है, सोने चांदी से इतना मतलब नहीं होता है, पूजा पाठ करें, लोगों की सेवा करें, धर्म धार्मिक पुस्तक पढ़ें, ये सब हैं, धर्म की बातें करें, इतना सोना लेकर हम क्या करेंगे? इस पतनोन्मुख प्राचीन सामंत वंश का अंत समीप है बेटी। मंत्री चूड़ामणि जवाब देते हैं ममता को, इस पतनोन्मुख, पतनोन्मुख पतन की तरफ जो उन्मुख है, यानी जो खत्म हो जाने वाला है, जिसका विनाश हो जाने वाला है, प्राचीन सामंत वंश का अंत समीप है। जो ये वंश चल रहा है बहुत समय से, प्राचीन समय से, इसका अंत समीप जान मालूम पड़ रहा है ममता। किसी भी दिन शेरशाह रोहतास दुर्ग पर अधिकार कर सकता है। यहाँ पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है इस राज्य का, तो इसका फायदा उठाकर किसी भी दिन शेरशाह इस रोहतास दुर्ग पर अधिकार कर सकता है, उसको अपने शत्रुओं के जरिए जीत सकता है, जीत कायम कर सकता है। उस दिन मंत्रित्व ना रहेगा तब के लिए बेटी, बेटी तो उस दिन मैं मंत्री चूड़ामणि नहीं रहूँगा, उस समय के लिए तुम्हारे लिए ये सब उपहार है, ये मुसीबत में तुम्हारे काम आएंगे। हे भगवान, विपद के लिए इतना आयोजन। ममता इस पर जवाब देती है, हे प्रभु, विपद के लिए, विपत्ति के लिए इतना आयोजन, इतनी व्यवस्था पहले से।
परम पिता के इच्छा के विरुद्ध इतना साहस? परम पिता इस ईश्वर के विरुद्ध। ईश्वर ने हमें ब्राह्मण धर्म का बनाया है। हमें सोने चांदी रुपए पैसे से नहीं मतलब है। हमें हमें कपड़ा, दो वक्त का खाना और धार्मिक पुस्तकें पढ़ना, धर्म की बातें करना, पूजा पाठ करना, ये शोभा देता है। तो उसके विरुद्ध इतना साहस, इतना कर डाला पिताजी आपने। पिताजी क्या भीख ना मिलेगी? पिताजी हम ब्राह्मण हैं, अगर हमारे पास विपत्ति में कुछ नहीं रहेगा तो क्या कोई हमें भीख भी नहीं देगा? क्या कोई हमें दो मुट्ठी अन्न नहीं देगा? यह संभव है, ऐसा हो ही नहीं सकता पिताजी, हम ब्राह्मण हैं, कोई हमें दो मुट्ठी दो वक्त के लिए खाने के लिए अन्न ना दे। फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ, इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। ममता मंत्री चूड़ामणि से कहती है, हे पिताजी, ये सब सोना चांदी उनको वापस कर दीजिए, इनको देखकर मैं कांप रही हूँ, मैं डर रही हूँ और इसकी चमक मुझे अच्छी नहीं लग रही है, उल्टा मुझे मेरी आंखों को अंधा बना रही है, मुझे इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है।